Hello guys, welcome back to my YouTube channel Shashi facts world. तो चलिए आज हम जानते हैं सोमनाथ मंदिर के इतिहास के बारे में। तो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले एक लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जानिए सोमनाथ मंदिर के धार्मिक महत्व के बारे में। हिंदू ग्रंथों के अनुसार सोमनाथ मंदिर की स्थापना स्वयं चंद्रमा अर्थात सोम ने की थी। सोम जी ने सोमराज चंद्र देवता, जो चंद्रमा का दूसरा नाम है, कथाओं के अनुसार चंद्र देवता ने दक्ष प्रजापति के 27 पुत्रियों से विवाह किया था, परंतु चंद्र उन सब में से रोहिणी को अधिक प्रेम करते थे। अपनी बाकी पुत्रियों के साथ अन्याय को देखकर प्रजापति ने चंद्र को श्राप दे दिया, अब से हर दिन तुम्हारा तेज यानी कि चमक कम होता जाएगा। श्राप से घबराकर चंद्र देवता ने भगवान शिव के आराधना शुरू कर दी। चंद्र की आराधना से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने चंद्रमा को श्राप का निवारण दिया। उन्होंने चंद्रमा से कहा कि 15 दिन तुम्हारी चमक कम होती जाएगी और उसके बाद लगातार 15 दिन तुम्हारी चमक बढ़ती शुरू हो जाएगी। श्राप के निवारण के बाद चंद्र देवता सोमराज ने वहां पर सोने का मंदिर बनवाया और यह मंदिर सोमनाथ मंदिर के नाम से जाना जाने लगा। सोमनाथ का अर्थ है सोम यानी कि चंद्रमा, नाथ के महत्व है, नाथ के अर्थ है भगवान। सोमनाथ मंदिर के बारे में एक बात यह भी कही जाती है कि यहीं पर भगवान श्री कृष्ण ने अपने प्राण त्याग कर स्वर्ग के लिए प्रस्थान किया था। सोमनाथ मंदिर का इतिहास। सोमनाथ मंदिर पहली बार किस समय में बनाया, इसके बारे में कोई ऐतिहासिक प्रमाण उपलब्ध नहीं है, पर फिर भी यह जानकारी जरूर प्राप्त है कि छह सौ उनचास ईस्वी में इसे वैलवी के मैत्रिक राजाओं ने दोबारा बनवाया था। इस मंदिर को 725 ईस्वी में सिंह के मुस्लिम सूबेदार अल जुबैद ने तुड़वा दिया था। 815 ईस्वी में तिहार राजा नागभट्ट ने इस मंदिर को दोबारा बनवाया। इस मंदिर की प्रसिद्धि दूर दूर तक फैली थी। यह अपने धन संपदा के लिए बहुत ही प्रसिद्ध था। सन 1024 ईस्वी में महमूद गजवानी ने अपने 5000 साथियों के साथ सोमनाथ मंदिर पर हमला किया और 25,000 लोगों को कत्ल करके मंदिर का सारी धन दौलत लूट ले गया। महमूद के मंदिर से लूटने के बाद राजा भीमदेव ने पुनः उसे दोबारा बनवाया। सन दस सौ तिरानवे में सिद्धार्थ राज जय सिंह ने भी मंदिर को प्रतिष्ठा और उनके पवित्रीकरण में भरपूर सहयोग किया। ग्यारह सौ अड़सठ ईस्वी में विजेश्वर कुमार पल और सौराष्ट्र के राजा खंगर ने भी सोमनाथ मंदिर का सौंदर्यीकरण करवाया था। सन बारह सौ संतानवे में जब दिल्ली सल्तनत के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति नुसरत खान ने गुजरात पर हमला किया, उसने सोमनाथ मंदिर को दोबारा तोड़वा उसने पवित्र शिवलिंग को भी खंडित कर दिया तथा सारी धन संपदा लूट ली। मंदिर को हिंदुओं राजा द्वारा बनवाने और मुस्लिम राजाओं द्वारा उसे तोड़वाने का क्रम जारी रहा। सन तेरह सौ पंचानवे ईस्वी में गुजरात के सुल्तान मुजफ्फर शाह ने मंदिर को जमकर लूटा। इसके बाद चौदह सौ तेरह ईस्वी में उसके पुत्र अहमद शाह ने भी यही किया। मुसलमानों के महान बादशाह औरंगजेब के काल में सोमनाथ मंदिर को दो बार तोड़ा गया। पहली बार सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में और दूसरी बार सत्रह सौ छह ईस्वी में। सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में मंदिर को तोड़वाने के बाद जब औरंगजेब ने देखा कि हिंदू अब भी उस स्थान पर पूजा अर्चना करने आते हैं तो उसने सत्रह सौ छह ईस्वी में वहां दोबारा हमला करवाया और लोगों को कत्ल कर दिया गया। भारत का बड़ा हिस्सा जब मराठों के अधिकार में आ गया तो सन सत्रह सौ तिरासी में इंदौर के मराठा रानी अहिल्याबाई द्वारा मूल मंदिर में कुछ ही दूरी पर पूजा अर्चना के लिए सोमनाथ महादेव का एक और मंदिर बनवाया गया। भारत को आज़ादी मिलने के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने जूनागढ़ को 19 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान से आज़ाद करवाया। उन्होंने सोमनाथ का दौरा किया और समुद्र का जल लेकर नए मंदिर का संकल्प किया। उनके संकल्प के बाद 1950 ईस्वी में मंदिर का पुनः निर्माण हुआ। उन्नीस सौ इक्यावन में भारत के पहले राष्ट्रपति श्री राजेंद्र प्रसाद जी ने मंदिर में ज्योतिर्लिंग की स्थापना की तथा यह मंदिर उन्नीस सौ बासठ में पूरी तरह से बनकर तैयार हुआ। महमूद गजवानी का सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण। सोमनाथ मंदिर पर हुए हमलों में महमूद गजवानी का हमला सबसे ज़्यादा चर्चित है, क्योंकि इस हमले के दौरान महमूद गजवानी ने हजारों लोगों के कत्ल किए थे। मंदिर की धन संपदा को लूटने का सिवाय उसने पवित्र शिवलिंग को भी खंडित कर दिया था। महमूद गजवानी अफगानिस्तान के गजनी राज्य का राजा था, जिसने धन की चाह में भारत पर सत्रह बार हमले किए।
सन 1024 ईस्वी में उसने लगभग 5000 साथियों के साथ सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया। उस समय लगभग 25,000 लोगों ने मंदिर में पूजा करने आए हुए थे। समकालीन इतिहासकार उतवी ने अपनी किताब अमनी में गजवानी के सोमनाथ मंदिर पर हुए इस भीषण आक्रमण को लिखा है। उतवानी के अनुसार आक्रमण में गजवानी को सोने के रूप में अकल्पनीय धन संपदा प्राप्त हुई। जितना माल लूट सका लूटा, ऊँट घोड़ों पर लाद सका लाद गया, बाकी छोड़ना पड़ा। उसने मुख्य मंदिर सहित कई मंदिर तुड़वा डाले, शिवलिंग को तुड़वा कर खंड खंड करवा दिया। इतना ही नहीं, करीब पच्चीस हजार हिंदुओं को कत्ल करवा डाला। हजारों स्त्रियों एवं बच्चों को गुलाम बनाकर गजनी ले जाया गया, जहां बाद में गुलामों को बाजार में उनकी नीलामी की गई। भयंकर लूटपाट करने के बाद गजवानी कच्छ के रण से वापस जाने के लिए निकल पड़ा। जब इस कत्लेआम की खबर हिंदू शासकों को सुनाई पड़ी तो उनका गुस्सा भड़क उठा। ऐसे में थार के राजपूत शासक भोज ने लौटते हुए गजवानी को सबक सिखाने का निश्चय किया, लेकिन गजवानी को जब इस बात की खबर लगी तो वह रास्ता बदलकर कच्छ के रण से सिंह की ओर बढ़ गया। सिंह के जाटों को भी इस रक्तपात की जानकारी मिल चुकी थी और जब और साथ ही पता चल चुका था कि महमूद गजवानी सिंह के रास्ते गजवानी वापस लौट रहा है। ऐसे में सिंह के जाट शासक भीमसेन जाट ने गजवानी को सेनाओं की घेराबंदी कर जबरदस्त हमले किए और गुलाम बनाए गए बहुत से स्त्री बच्चे को छुड़वा लिए। भागती और जान बचाती गजवानी की सेनाओं को दूर तक पीछा किया गया, कईयों को पकड़कर मौत के घाट उतार दिया। जाटों ने भीषण आक्रमण में गजवानी की शक्ति को ऐसे क्षति पहुंचाई कि जाटों का आक्रमण करने के लिए गजवानी और उसकी बची खुची अधमरी सेना तीन साल तक हिम्मत नहीं जुटा पाई। सोमनाथ मंदिर के कुछ रोचक तथ्य। सोमनाथ मंदिर के दक्षिण में समुद्र के किनारे एक स्तंभ है। उसके ऊपर एक तीर रखकर संकेत किया गया है कि सोमनाथ मंदिर और दक्षिण ध्रुव के बीच में पृथ्वी का कोई भूभाग अर्थात जमीन नहीं है। सोमनाथ जी के मंदिर का व्यवस्था और संचालन का कार्य सोमनाथ ट्रस्ट के अधीन है। सरकार ने ट्रस्ट को जमीन, बाग, बगीचे देकर आय का प्रबंध किया है। मंदिर के पास तीन नदियां हैं, हिरण, कपिला और सरस्वती का महासंगम होता है।
दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको कौन सा पार्ट सबसे अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो गुरु दक्षिणा के रूप में एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you, take care.